Welcome direction_study_point. दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं विभिन्न विश्वविद्यालय और कॉलेज में जो परीक्षाएं होने वाली हैं उसके लिए। देखिए, इससे पहले दोस्तों बात ये हो रही थी कि सभी छात्रों को प्रमोट कर दिया जाएगा, लेकिन जो यूजीसी की नई गाइडलाइन जारी की गई उसके तहत जो है जो अंतिम वर्ष के छात्र होंगे उनकी परीक्षाएं करवाई जाएंगी, बाकी जो सेमेस्टर के छात्र होंगे उनको जो है प्रमोट कर दिया जाएगा। दोस्तों पूरी खबर क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इससे पहले अगर आप चैनल पहली बार आए जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए पूरी खबर क्या है, विश्वविद्यालय अब 30 सितंबर तक करा सकेंगे परीक्षाएं, यानी कि परीक्षाएं सिर्फ उन्हीं की होंगी जो अंतिम वर्ष के या अंतिम सेमेस्टर के छात्र होंगे। देखिए क्यों लिखा हुआ है बीच में, लिखा कि अंतिम वर्ष की परीक्षा अनिवार्य माध्यम या ऑनलाइन माध्यम से, यानी कि अनिवार्य है, यह ऑनलाइन या ऑफलाइन हो सकती है, यानी कि जो अंतिम वर्ष के छात्र हैं उनकी परीक्षाएं होंगी, बाकी जो छात्र होंगे उन्हें प्रमोट कर दिया जाएगा। अब देखिए पूरी खबर क्या आपको जानना बहुत ज़रूरी, तो वीडियो जरूर जरूर अंत तक देखते रहिए। देखिए लिखा हुआ है कि विश्वविद्यालय और कॉलेज अब अपनी अटकी पड़ी अंतिम वर्ष की परीक्षाएँ 30 सितंबर तक करा सकेंगे। गृह मंत्रालय की अनुमति के बाद यूजीसी ने जो है सोमवार देर रात विश्वविद्यालय और कॉलेज परीक्षाओं के संबंध जो है संशोधित गाइडलाइन जो है जारी कर दी गई है, जिसमें जुलाई में परीक्षाओं को कराने जैसी अनिवार्यता को जो है खत्म कर दिया गया, यानी कि जुलाई में कोई परीक्षाएं नहीं आयोजित की जाएंगी, ये बात क्लियर हो चुकी है। साथ ही अंतिम वर्ष की परीक्षाओं को अनिवार्य बताते हुए उन्हें सितंबर के अंत तक कराने की अनुमति दी है, यानी कि जो अंतिम वर्ष के छात्र होंगे, यानी कि जो बीए, बीएससी या बीटेक किसी में भी अंतिम वर्ष या अंतिम सेमेस्टर के छात्र होंगे, उनकी परीक्षाएं जो है सितंबर में करवाई जा सकती हैं, जो कि ऑनलाइन, ऑफलाइन या किसी भी माध्यम से कराई जा सकेंगी। यूजीसी ने छूट दे, दे दी है कि वह परिस्थिति के आधार पर परीक्षाएँ 30 सितंबर तक कभी भी करा सकते हैं, यानी कि जो जुलाई में परीक्षाएं नहीं होंगी इस पर अब कोई बाध्यता नहीं रहेगी। अब देखिए और क्या लिखा हुआ है, विश्वविद्यालय परीक्षाएं कराने को केंद्र की मंजूरी दे दी गई है। आइए हम पढ़ते हैं। गृह मंत्रालय ने विश्वविद्यालयों को कॉलेज के अंतिम सत्र की परीक्षाएं कराने के लिए अनुमति दे, दे दी है। केंद्र से हरी झंडी मिलने के बाद यूजीसी ने सोमवार को जो है आपात बैठक कर फैसला लिया कि विश्वविद्यालय एवं संस्थानों को सितंबर अंत तक परीक्षाएं करानी होंगी। यूजीसी की आपात बैठक में फैसला हुआ कि यदि कोई विश्वविद्यालय जुलाई में परीक्षा कराना चाहे तो ऑनलाइन करा सकता है, क्योंकि 31 जुलाई तक लॉकडाउन है, यानी कि अगर जुलाई में करवाना है तो ऑनलाइन परीक्षा होगी, उसके बाद परीक्षाएं ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी माध्यम से कराई जा सकती हैं। अगस्त व देखिए आगे क्या लिखा हुआ है, हम इसको देखिए, अगस्त व सितंबर के हालात ठीक रहे तो विश्वविद्यालय सुविधानुसार ऑनलाइन, ऑफलाइन या मिश्रित तरीके से परीक्षाएं करा सकेंगे। आखिरी सेमेस्टर के अलावा अन्य सेमेस्टर के नतीजे पिछले प्रदर्शन एवं आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर घोषित होंगे। देखिए आपके लिए यही जाना ज़रूरी है। देखिए यहाँ पर अगर हम आखिरी सेमेस्टर को छोड़ दें, यानी कि जो अंतिम वर्ष या अंतिम सेमेस्टर के छात्र होंगे उनको अगर छोड़ दें, तो अन्य सेमेस्टर के नतीजे पिछले प्रदर्शन एवं आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर घोषित होंगे, यानी कि उन्हें प्रमोट कर दिया जाएगा। पिछले प्रदर्शन और आंतरिक आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर उन्हें जो है पास कर दिया जाएगा। तो ये क्लियर आपको यहाँ से हो जाता है। जो छात्र सितंबर में भी परीक्षा नहीं दे पाएंगे उन्हें विश्वविद्यालय विशेष मौके भी दे सकता है, यानी कि ऐसे छात्र जो सितंबर तक परीक्षा देने से छूट सकते हैं वो उन्हें बाद में मौका दिया जाएगा कि वो अपना जो है परीक्षा दोबारा दे पाएँ।
इनमें सामान्य कॉलेज से लेकर पेशेवर तकनीकी कॉलेज एवं विश्वविद्यालयों की भी परीक्षाएं भी शामिल हैं। यानी कि ऐसे भी छात्र जिसमें देखिए चाहे तकनीकी कॉलेज यानी कि टेक्निकल कॉलेज हैं या विश्वविद्यालय हैं, सबकी बात इसमें की जा रही है। अब देखिए आगे लिखा है कि प्रदेश में जल्द शासनादेश जारी होने के आसार हैं। यूपी सरकार केंद्र की गाइडलाइन का इंतजार कर रही थी। राज्य विश्वविद्यालय की परीक्षाओं के संबंध में अब जल्द ही शासनादेश जारी होने की संभावना है। माना जा रहा है कि प्रदेश में अब केवल अंतिम वर्ष की परीक्षाएं ही कराई जाएंगी। इससे पहले प्रदेश सरकार ने कुलपति प्रोफेसर तनेजा की अध्यक्षता में चार कुलपतियों कमेटी बनाई थी। कमेटी ने परीक्षा निरस्त कर छात्रों को प्रोन्नत करने का जो है संस्तुति किया था। अब देखिए जो यूजीसी गाइडलाइन आ गई है तो इसके तहत जो यूपी सरकार फैसला लेगी यानी कि जल्द ही शासनादेश जारी हो सकता है और उसके अनुसार जो है फाइनल ईयर के छात्रों की परीक्षा करवाई जा सकती है और बाकी सेमेस्टर के या फाइनल ईयर के छात्रों को जो है आंतरिक मूल्यांकन और पिछले सेमेस्टर के आधार पर जो है उन्हें प्रमोट किया जा सकता है। तो दोस्तों ये आपके लिए काफ़ी बड़ी खबर है। वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा दोस्तों, और चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।